Employability skill second year सभी ट्रेड के लिए आज एक और आपके लिए पेपर तैयार है। यहाँ पे हिंदी एंड इंग्लिश में है, 25 क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन आपको आंसर करना है कमेंट बॉक्स में, जैसा कि आप सभी वीडियोज़ में करते हैं अभी तक Employability Skill के। तो ये चौथा वीडियो Employability Skill का, जो मॉडल पेपर 2 था इंग्लिश में, आप सभी की रिक्वेस्ट थी कि उसको हिंदी में प्रिपेयर किया जाए, तो उसको हमने हिंदी इंग्लिश दोनों में इसमें रखा हुआ है। ये तीनों चारों वीडियो अगर आप मॉडल पेपर देख लेते हैं Employability Skill का playlist से, तो आप सेकेंड ईयर के एग्जाम में आप ईजिली 100% स्कोर करने वाले हैं, ये मेरी गारंटी है आपके लिए। तो चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हिंदी और इंग्लिश में ये वीडियो प्रिपेयर करने में बहुत टाइम लग जाता है आप लोगों के लिए। जिनको इंग्लिश में प्रेफर हो इंग्लिश पढ़ सकते हैं इसमें से, जिनको हिंदी अच्छा हो हिंदी पढ़ सकते हैं। इन सिलेबस से हमने क्वेश्चंस आपके लिए पुटअप किए हैं, 5 question each and every topic से इसमें है। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, काफ़ी मेहनत लगी है हिंदी और इंग्लिश दोनों में इसको प्रिपेयर करने में। और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा tech study ITI को। आपको ऐसी रेगुलर वीडियो, अ, जल्दी ही ड्राइंग की फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर की एक एक वीडियो और तैयार हो गई है। ग्रुप 1 ग्रुप 2 दोनों का सेकंड ईयर का इस बार तैयार हुआ है। तो फिटर इलेक्ट्रीशियन जिस भी ट्रेड से आप हैं आपके लिए दिक्कत नहीं होगी। तो क्वेश्चन नंबर 1 यहाँ पे देख लेते हैं। During the COVID nineteen pandemic it is better to space than shake hands say namaste than. ठीक है, यहाँ पूछ रहा है कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान हाथ मिलाने की तुलना में क्या करना ज़्यादा अच्छा था और नमस्ते कहना किस चीज़ से बेटर है। तो हाथ मिलाना किसकी तुलना में अच्छा था, हाथ सॉरी हाथ मिलाने की तुलना में क्या अच्छा था कि आप हाथ को हिला दो, वेव हैंड्स, एंड नमस्ते कह, अ, गले लगाने से अच्छा क्या था कि आप नमस्ते कहो किसी से। ठीक है, तो यहाँ पे आप फिल करेंगे अगर तो आएगा during the COVID nineteen pandemic it is better to wave hands than shake hands, say namaste than hug. ठीक है, ये यहाँ पे आप हिंदी भी देख सकते हैं, हिंदी में भी आपका ऑप्शन भी यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 2 है, देखिए space are persons with very good behaviour achievements and lead as an example. ठीक है, एक उदाहरण के रूप में बहुत अच्छे व्यवहार, उपलब्धियों और नेतृत्व वाले व्यक्ति हैं। कस्टमर, अ, सर्विस एग्जीक्यूटिव या ग्राहक सेवा अधिकारी, बिक्री पर्यवेक्षक यानी सेल्स सुपरवाइजर, ITI के प्रशिक्षक ITI इंस्ट्रक्टर्स या रोल मॉडल्स। तो जो रोल मॉडल्स होते हैं ये एक एग्जाम्पल के रूप में बहुत अच्छे व्यवहार, ठीक है, बहुत अच्छे अचीवमेंट्स एंड नेतृत्व वाले व्यक्ति माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 है, आवर वीकनेसेस मे इंक्लूड, हमारी जो कमजोरियां हैं उनमें क्या-क्या शामिल है। शॉर्ट टेम्पर यानी चिड़चिड़ापन, संवेदनशील यानी बीइंग सेंसिटिव, बीइंग इंट्रोवर्ट यानी अंतर्मुखी होना, या ऑल ऑफ the above. तो हमारी जो वीकनेसेस हैं ये तीनों हमारी वीकनेस हैं, तो यहाँ पे आपका option D all of the above यानी ऊपर के सभी सही होगा। Question number 4, non verbal communication includes, जो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन है उसमें क्या-क्या होता है। Gesture and posture, eye contact and facial expressions, tone and appearance या ऑल ऑफ द अबव। हाव भाव और मुद्राएँ होती हैं गैर मौखिक संचार में, आँख से कांटेक्ट और चेहरे का भाव होता है, स्वर व दिखावट होती है एंड ऊपर के सभी। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऊपर के सभी।
Question number five, we space book from a library. हम पुस्तकालय से पुस्तकें क्या करते हैं, खरीदते हैं, बेचते हैं यानी बेचना, उधार लेना या कोई नहीं। तो हम क्या करते हैं, लाइब्रेरी से बोरो करते हैं बुक, उधार लेते हैं। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है, बोरो करना। Question number six, identify the opposites. यहाँ आपको अपोजिट बताना है, क्लीन का एंड हेल्दी का, स्वच्छ का और स्वस्थ का। तो स्वच्छ का क्या हो, क्लीन का क्या होता है आपका, डर्टी, एंड हेल्दी का क्या हो जाएगा अपोजिट, अनहेल्दी। तो यहाँ पे आपका डी ऑप्शन है, गंदा एंड अस्वस्थ। ठीक है, स्वच्छ और स्वस्थ का क्या हो जाएगा, स्वच्छ का गंदा और स्वस्थ का अस्वस्थ। Question number seven, communication plays a very important role in our personal lives, our professional lives, our personal and professional lives या नन। यानी जो संचार है वो बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है हमारे निजी जीवन में, हमारे पेशेवर यानी प्रोफेशनल जीवन में, हमारे व्यक्तिगत और प्रोफेशनल दोनों में, या कोई नहीं। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन सी, हमारे व्यक्तिगत और पेशेवर यानी पर्सनल एंड प्रोफेशनल दोनों लाइफ्स में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है वो। क्वेश्चन नंबर एट है, an emotionally intelligent person will be able to. एक इमोशनली जो इंटेलिजेंट पर्सन होगा, भावनात्मक रूप से बुद्धिमान व्यक्ति सक्षम होगा manage their emotions, manage the emotions of others, man, manage their emotions and that of others या नन। उनकी भावनाओं को प्रतिबंधित करना, मैनेज करना मतलब नियंत्रित करना, दूसरी की भावनाओं को नियंत्रित करना, अपनी और दूसरी की भावनाओं को नियंत्रित करना या कोई नहीं। तो जो भावनात्मक रूप से बुद्धिमान व्यक्ति होगा अपने के साथ साथ दूसरी की भावनाओं को भी क्या करेगा, नियंत्रित करेगा, मैनेज कर लेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, some ways to control anger include. ठीक, क्रोध को नियंत्रित करने के कुछ तरीकों में शामिल है टॉकिंग टू समवन यानी किसी से बात करते रहिए आप, राइट डाउन your feelings अपनी भावनाओं को लिखिए, डू अ फिजिकल एक्टिविटी और इमीडिएट मेडिटेट, शारीरिक गतिविधि करें या ध्यान करें, या ऑल ऑफ द अबव, इसमें से सभी। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है, क्रोध को नियंत्रित करने के लिए आप ये तीनों चीज़ें कर सकते हैं। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। तो ये मॉडल पेपर टू ही है जो इंग्लिश में आप देख रहे हैं क्वेश्चन। जिनको इंग्लिश में प्रॉब्लम थी उनके लिए हमने इसको हिंदी में प्रिपेयर किया है। तो अगर आप इंग्लिश वाला वर्जन देख चुके हैं तो आपको समझ में भी आ गया, तो आप इसको चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं वीडियो, आप कोई और चीज़ तब तक पढ़ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है, feedback is important because. Feedback जो है वो इंपॉर्टेंट होती है, महत्वपूर्ण होती है क्योंकि ये सुधार के लिए दिया जाता है यानी it is given for improvement, हतोत्साहित करने के लिए दिया जाता है it is given for discouraging, या यह नकारात्मक है इट इज़ नेगेटिव, या नन। ठीक है, तो जो फीडबैक होता है ना ये हमेशा किसके लिए होता है, it is given for improvement. आप किसी को फीडबैक देते हो कि आप यहाँ पे गलत हो, इसको सुधार लो तो आप और अच्छा कर सकते हो, उसी को हम क्या बोलते हैं कि फीडबैक दिया जा रहा है इम्प्रूवमेंट के लिए।
क्वेश्चन नंबर टेन का ए सही है आपका। Question number eleven, one can not control, एक मतलब कोई जो है वो नियंत्रित नहीं कर सकता। Thoughts of others, one's employers, one's parents या ऑल ऑफ द अबव, यानी दूसरों के विचार को, किसी के नियोक्ता को, माता पिता को या ऊपर के सभी। तो कोई नियंत्रित क्या नहीं कर सकता, दूसरों के विचार, जो थॉट्स हैं ना दूसरों के, उसे आप कंट्रोल नहीं कर सकते कि वो क्या सोचे क्या ना सोचे। बाकी चीज़ों पे आपका थोड़ा बहुत कंट्रोल हो सकता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, communicating without words using only gestures, body language, facial expressions etcetera is called feedback, verbal communication, interview या नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। यानी केवल इशारों, हाव भाव, चेहरे के भाव आदि का उपयोग करके शब्दों के बिना संचार करना कहलाता है। प्रतिक्रिया, मौखिक संवाद, साक्षात्कार या अनकहा संचार। तो इसे हम क्या कहते हैं, अनकहा संचार यानी नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। बिना कहे आप चेहरे के हाव भाव से आप दुख, खुशी, क्रोध कुछ भी दिखा सकते हैं, ठीक है, उसी को हम क्या कहते हैं, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन या अनकहा संचार। Question number thirteen, barriers to listening include misunderstanding और misinterpretation, distraction, noise, too much information conveyed in a short time या ऑल ऑफ द अबव. जो सुनने में आने वाली बाधाओं में क्या-क्या शामिल है, गलतफहमी या गलत व्याख्या होना, व्याकुलता यानी शोर, व्याकुलता और शोर, कम समय में बहुत अधिक जानकारी दी जाए या ऊपर के सभी। तो ये तीनों हमारी क्या हैं, लिसनिंग में आने वाले बैरियर्स हैं, बाधाएं हैं, ऊपर के सभी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। Question number fourteen, movies portray songs and scenes where womens are by men chased, teased, followed, all of the above. फिल्में उन गीतों और दृश्यों को चिन्हित कर चित्रित करती हैं जहां पुरुषों द्वारा महिलाएं होती हैं, पीछा किया जाता है, को छेड़ा जाता है, पीछा करना, चेज्ड एंड फॉलोड में वही था, फॉलो करना एंड पीछा करना, या ऊपर के सभी। तो यस, अपने जो बॉलीवुड के सॉन्ग्स होते हैं उसमें मैक्सिमम टाइम आपको यही देखने को मिलता है, जो कि एक बहुत ही गलत एक सोसाइटी में मैसेज एंड सोसाइटी में वो क्रिएट हो रही है कि औरतें जो हैं वो इसी के लिए बनी, उनको चेज करो, उनको टीज़ करो, उनका पीछा करो। तो ये तीनों चीज़ें हमारे बॉलीवुड सॉन्ग्स में, मूवीज़ में बहुत ज़्यादा होती हैं। Question number fifteen, some negative uses of social media include. Social media के कुछ नकारात्मक उपयोग में शामिल है अफवाहें और फर्जी खबरें फैलाना, फोटोशॉप की हुई तस्वीरें, पैसे की धोखाधड़ी या ऊपर के सभी। तो सोशल मीडिया की ये तीनों ऐसी चीज़ें हैं कि तीनों बहुत ज़्यादा होती हैं सोशल मीडिया पे, तो ये तीनों उनके क्या हैं, नकारात्मक उपयोग हैं। कोई भी जो चीज़ होती है उसके दो पहलू होते हैं, एक होता है आप उसका सकारात्मक यूज़ करिए, एक होता है नकारात्मक। मोबाइल फ़ोन है, आप उस पर पढ़ाई के लिए यूज़ कर सकते हैं, अच्छी अच्छी चीज़ें सीखने के लिए यूज़ कर सकते हैं, तो उसका पॉजिटिव यूज़ है, ठीक है। और चाहें आप तो उसी से आप गलत वीडियोस देखते रहिए, दिन भर गेमिंग खेलते रहिए, अपना टाइम वेस्ट करते रहिए, टिकटॉक, इंस्टाग्राम रील्स कुछ भी आप देख के अपना टाइम वेस्ट कर सकते हैं। ऐसी बहुत सी चीज़ें अवेलेबल हैं टाइम वेस्ट करने के लिए, तो वो उसका नेगेटिव यूज हो जाता हो, चाहे सोशल मीडिया हो, चाहे स्मार्टफोन हो, चाहे इंटरनेट हो।
वो आप पे डिपेंड करता है कि आप चीज़ को किस वे में यूज करते हो, कंस्ट्रक्टिव वे में या डिस्ट्रक्टिव वे में। क्वेश्चन नंबर 16 है, B C C in email means. जो ईमेल्स हैं उसमें बी सी सी क्या होता है, तो हम पहले भी क्लियर कर चुके हैं। सी सी कार्बन कॉपी होता है आपका, टू आप जिसे सेंड करते हैं, एंड बी सी सी होता है आपका ब्लाइंड कार्बन कॉपी। इसमें आप जिसको रखते हैं वो एक अंधी प्रतिलिपि होती है, मतलब आप, आपको पता है कि आपने रखा है और जिसको गया उसको पता है, बाकी किसी को भी पता नहीं चलेगा आपने एक इसको भेजा हुआ है। तो इसका फुल फॉर्म होता है blind carbon copy. Question number 17 है, technology used in GPS services when we use Google Maps to follow directions to reach a place is called. Technology, ठीक है, जीपीएस सेवाओं में उपयोग की जाने वाली तकनीक जब हम किसी स्थान पर पहुंचने के लिए निर्देशों का पालन करने के लिए गूगल मानचित्र का उपयोग करते हैं तो उसे कहा जाता है voice over, voice maker, voice assistant या नन। पार्श्व स्वर, आवाज़ का निर्माता, आवाज़ सहायक या कोई नहीं। तो उसे ही हम क्या कहते हैं, वॉइस असिस्टेंट या आवाज़ सहायक। क्वेश्चन नंबर 18 है, व्हाट इज़ अ प्रोटोटाइप। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The business idea, typing the product service in the business plan, selling the product या service, the service version of a product service. एक प्रोटोटाइप क्या होता है? व्यापार विचार, व्यवसाय योजना में उत्पाद सेवा टाइप करना, उत्पाद सेवा बेचना या किसी उत्पाद सेवा का पहला संस्करण। तो जो प्रोटोटाइप होता है वो किसी भी प्रोडक्ट का क्या होता है, पहला वर्जन होता है। सबसे पहले उसे हम बनाते हैं, फिर उस पर सारी टेस्टिंग, सारे एनालिसिस होते हैं और सब कुछ ओके होने के बाद आगे हम मास प्रोडक्शन में उसको भेजते हैं, उसकी और मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। Question number 19, setting up date for completing each milestone is called, descriptions, resource, timeline या नन। प्रत्येक मील के पत्थर को, यहाँ माइलस्टोन से आप ये मत समझिए मील का पत्थर, माइलस्टोन मतलब होता है कोई भी आपका टारगेट को पूरा करने की तिथि निर्धारित करना कहलाता है। विवरण, संसाधन, समय या कोई नहीं। तो किसी भी टारगेट को पूरा करने का जो हम समय देते हैं, टाइमलाइन देते हैं, उसी को हम क्या बोलते हैं, समय निर्धारण या timeline. Question number 20, when you know how to stitch a garment by hand, learning how to do it using a machine is called. जब आप किसी परिधान को हाथ से सिलना जानते हैं तो मशीन का उपयोग करके इसे कैसे करना है यह सीखने को कहा जाता है। आप हाथ से सिलना जानते हो और मशीन से अगर आपको सिल-, सिलना है उसे ही हम क्या कहते हैं, अप स्किलिंग, मतलब अपनी स्किल को बढ़ाना। जैसे आप हाथ से लिखना जानते हैं, बच्चा हाथ से लिखना जानता है, अभी वो कंप्यूटर पे टाइपिंग सीखे, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बनाना सीखे, एक्सेल सीट बनाना सीखे, ऑटो कैड सीखे, तो उसे हम क्या कहेंगे, अप स्किलिंग। इसी तरह से ये भी है। Question number 21, 3 is what percentage of 3000। तीन, तीन हज़ार का कितना प्रतिशत है? तो इसे आप निकाल सकते हैं आसानी से। तीन, तीन हज़ार का कितना परसेंट है, तीन गुणे सौ बटे तीन हज़ार। ठीक है, इस तरह से आप कर दीजिए, आपका ये जो होगा निकल के आ जाएगा। एक बटे दस आया, एक बटे दस को आप सिंप्लीफाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट वन परसेंट। तो ये राइट आंसर आपका कितना, 0.1%।
Question number 22, during an interview one should, एक इंटरव्यू के दौरान किसी को क्या करना चाहिए? Greet the interviewer with a smile, maintain eye contact, speak clearly and loudly, when the interview is over thank the employer, all of the above. एक मुस्कान के साथ जो साक्षात्कारकर्ता है उसका अभिवादन करें, ग्रीट करें, आँख से संपर्क बनाए रखें, स्पष्ट रूप से और ज़ोर से बोलें। जब साक्षात्कार समाप्त हो जाए तो नियोक्ता को धन्यवाद दें या ऊपर के सभी। तो एक इंटरव्यू के दौरान आपको ये तीनों चीज़ें करनी चाहिए। बहुत ही बेसिक सी चीज़ें हैं, बहुत ही अच्छा इफेक्ट डालती हैं किसी चीज़ के ऊपर। Question number 23, identify the professional networking platform from the given options. दिए गए विकल्पों में से पेशेवर यानी पे-, प्र-, अ, प्रोफेशनल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म की पहचान करनी है। फेसबुक सोशल मीडिया है, इंस्टाग्राम सोशल मीडिया है, लिंक्ड कुछ भी नहीं है, लिंक्डइन क्या है आपका प्रोफेशनल नेटवर्किंग है। ऑप्शन डी आपका लिंक्डइन सही है यहाँ पे। Question number 24, we can identify the trends and changes in the world of work through. हम काम की दुनिया में रुझानों और परिवर्तनों की पहचान कर सकते हैं। Multiple, potential, online market scan या नन। विभिन्न तरीके से, क्षमता से, ऑनलाइन बाजार स्कैन करके या कोई नहीं। यहाँ पे आपका right answer option C, online market scan या ऑनलाइन बाजार स्कैन करके। Question number 25, government of India promotes apprenticeship through. जो भारत सरकार के माध्यम से, भारत सरकार और किसके माध्यम से शिक्षुता को बढ़ावा देता है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है एन ए पी एस या एन ए पी एस यहाँ लिखा है, नेशनल, ठीक है, ध्यान दीजिए इसका फुल फॉर्म क्या है, नेशनल अप्रेंटिसशिप प्रमोशन स्कीम, ठीक है, नेशनल अप्रेंटिसशिप प्रमोशन स्कीम इसका नाम है। इसके थ्रू गवर्नमेंट क्या करती है, अप्रेंटिसशिप को बढ़ावा देती है, प्रमोट करती है। अभी ये क्वेश्चन नंबर 26 आपकी बारी। Maintaining the quality of something at a certain level is called. किसी वस्तु की गुणवत्ता को एक निश्चित स्तर पर बनाए रखना कहलाता है। ध्यान दीजिए, जो भी राइट आंसर हो आपको कमेंट करना है। कम्युनिकेशन, प्रॉब्लम सॉल्विंग, सस्टेनेबिलिटी या नन। संचार, समस्या को सुलझाना, स्थिरता या कोई नहीं। तो जो भी राइट आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा। जिसका भी आंसर सही होगा हम उस पर ज़रूर रिप्लाई करेंगे और लाइक भी करेंगे। साथ ही साथ वीडियो अगर नए हैं आप देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए सब्सक्राइब कर लीजिए। ये 26 क्वेश्चंस हिंदी और इंग्लिश दोनों में प्रिपेयर करने में जो हार्ड वर्क है, अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, क्योंकि आपके लाइक से ही यूट्यूब इसको और आगे लोगों तक प्रमोट करेगा कि वीडियो अच्छा है आप भी देखिए, तो आपके और जो साथी हैं उनकी भी इससे काफ़ी हेल्प होगी। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ इस पर जल्दी ही हम सेकेंड ईयर की Engineering Drawing, 1st Year की Engineering Drawing और कुछ और मॉडल पेपर्स हैं ट्रेड्स के, वो भी जल्दी से आने वाले हैं चैनल पे। तो thank you very much video पूरा देखने के लिए। Best of luck, thank you.